Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी snacks की रेसिपी। अगर आपको हल्का फुल्का भूख लगे या फिर कुछ चटपटा सा खाने का मन हो तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाती है। तो चलिए फिर बनाते हैं। तो यहाँ पे हमने एक कढ़ाई चढ़ा ली है। कढ़ाई में हम दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल गर्म हो गया है तो हम इसमें आधी चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा को कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें दो स्लाइस में कटे हुए प्याज डालेंगे, साथ में दो कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। इसे हम दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे, तो इसे चलाते हुए फ्राई कर ले। तो देख सकते हैं प्याज का कलर चेंज हो गया है, तो इसे अभी बहुत ही ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। अब हम इसमें चार ग्रेट किया हुआ आलू डालेंगे। तो ग्रेट करके आलू को अच्छे से पहले तीन से चार बार धो लें, फिर इसका सारा पानी निकाल के इसमें डालें। तो आलू को भी हमें चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करना है, जब तक कि आलू हल्का सा पक ना जाए। तो इसे चलाते रहे। तो देख सकते हैं आलू को हमने तीन मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। अब हम इसमें आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स करके हम इसे एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे ताकि मसाला फ्राई हो जाए। तो देख सकते हैं हमने मसाले को एक मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। तो अब हम इसमें थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ती डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, बहुत ही ज़्यादा पानी ना डालें, बस थोड़ा सा पानी डालेंगे। अब हम इसमें क्या करेंगे, चावल का आटा डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच चावल का आटा डाला है। साथ में हम एक चम्मच सूजी डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे एक से दो मिनट के लिए पका लें ताकि ये डो के फॉर्म में आ जाए। तो इसे चलाते रहें ताकि ये चिपके ना। तो देख सकते हैं हमने इसे दो मिनट के लिए पका लिया है और ये डो के फॉर्म में आ गया है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे और हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए डो हमारा ठंडा हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, थोड़ी सी लोई को तोड़ेंगे और इसमें हम शेप देते हुए नाश्ता को तैयार करेंगे। तो आप इसे अपने मनपसंद शेप में बनाइए, जैसा आपको पसंद हो। तो यहाँ पे इसे मैं चकोर शेप दे रही हूँ। तो ये देखिए पहला नाश्ता बनके तैयार है। तो इसे हम प्लेट में रख देते हैं। तो इसी तरह से हमें सारे नाश्ते को बना के तैयार कर लेना है।
तो ऐसे ही थोड़ी सी लोई को तोड़ें और इसे हाथों से से ऐसे पहले करते हुए इसमें चकोर आकार दे दे। तो बस ऐसे ही हमें सारे नाश्ते को बना के तैयार कर लेना है।
समोसा बना लो।
तो देख सकते हैं हमने सारे नाश्ते को बना के तैयार कर लिया। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा चावल का आटा लेंगे। अब हम नाश्ते में सूखा आटा लगाएंगे और इसे साइड में रख देते हैं। यहाँ पे हमने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल अच्छा सा गर्म होना चाहिए। तो तेल हमारा गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें एक एक करके नाश्ता डालेंगे। तो तेल में एक बार में जितना आए उतना नाश्ता डालें और हम इसे एक से दो मिनट के लिए पहले एक साइड से फ्राई होने देंगे मीडियम आंच पर। तो गैस को मीडियम रखें। तो ये देखिए दो मिनट हो गया है। तो इसे हम पलट देते हैं। जल्दबाजी ना करें पलटने में, नहीं तो टूट जाएगा। और दूसरे साइड से भी हमें दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करना है। तो इसे ऐसे एक से दो बार पलट पलट के फ्राई कर लें ताकि इसमें अच्छा सा कलर आ जाए और अंदर तक पक जाए। तो बस नाश्ता हमारा फ्राई हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे प्लेट में निकाल लेंगे और बचे हुए नाश्ते को हमें ऐसे ही फ्राई कर लेना है दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक। तो गर्मा गर्म नाश्ता बनके तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसे शाम के चाय के साथ या फिर हल्की फुल्की भूखों में बना के खा सकते हैं। बच्चे हो या बड़े, सबको पसंद आएगा। अगर आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय।